नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है शरद चौधरी और आप सभी का स्वागत है Awareness Tape में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने laptop की लाइफ को कैसे इंक्रीज़ करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगा जिनके बारे में अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप अपने laptop की लाइफ को काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो आते हैं सबसे पहले पॉइंट पे। सबसे पहला पॉइंट है डस्ट। सो, दोस्तों, डस्ट जो है या धूल मिट्टी जो कह सकते हैं, ये सबसे बड़ा एनिमी है आपके laptop का। होता क्या है कि जब आप अपने laptop को ऑपरेट कर रहे होते हैं तो आपको पता है कि एनवायरनमेंट में या आपके घर के अंदर भी बहुत छोटे-छोटे डस्ट पार्टिकल्स होते हैं जो कि हमें विजिबल नहीं होते। सनलाइट में कभी-कभी आपने वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स देखे भी होंगे। तो वो क्या करते हैं, वो आपके laptop की सरफेस पे जो है आ, आ जाते हैं, आपके कीबोर्ड पे बैठ जाते हैं और आपके जो पूरा laptop है उसको जो है वो कवर कर लेते हैं धीरे-धीरे। और अगर आप अपने laptop को क्लीन नहीं रखोगे ना गाइज़, तो ये धीरे-धीरे बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो यहाँ पे गाइज़ मैं रिकमेंड करूँगा कि आप अपना laptop जो है डेली साफ़ करें। उसका कीबोर्ड वगैरह भी जो है एक अच्छे ब्रश से, लाइक इस तरह का ब्रश आप यूज़ कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। डेढ़ सौ दो सौ रुपये का पड़ता है गाइज़। बिलीव मी, ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है अगर मैं आपको दिखाऊँ तो। तो ये आप कीबोर्ड देख सकते हैं और यहाँ पे आप इसको इस तरीके से कुछ साफ़ कर सकते हैं, क्योंकि ये वाली जो डस्ट है वो नॉर्मली जो है हम साफ़ नहीं कर पाते हैं। तो ये बहुत ही अच्छे से आपके laptop की डस्ट को जो है, कीबोर्ड की डस्ट को स्पेशली साफ़ कर देता है। और धूल से और बचाने के लिए अपने laptop को आप एक कैरी केस में अपने laptop को जो है रख सकते हैं। दूसरा पॉइंट आता है गाइज़ कि ऑब्वियसली laptop हमारा पोर्टेबल डिवाइस है, तो हम इससे कुछ ज़्यादा ही प्यार करने लगते हैं और इसको हम बेड पे लेके बैठ जाते हैं, जो कि हमारी सबसे ज़्यादा बड़ी गलती मैं कहूँगा। कभी भी गाइज़, कभी भी अपने laptop को बिल्कुल अपने जो है बेड पे या ब्लैंकेट पे रख के ना चलाएं, अपने लैप पे रख के ना चलाएं, क्योंकि होता क्या है दोस्तों, इसमें जो है आपके, अगर मैं इस दिखाऊं तो इसमें आपके वेंट्स बने होते हैं। तो अगर आप इसको अपनी लैप वगैरह पे रख लेते हैं लेट से, तो इसको जो है प्रॉपर कूलिंग नहीं मिल पाती है, ठीक है। और ये जो भी डस्ट वगैरह आपके ब्लैंकेट पे होगी उसी को सक कर लेगा, अंदर ही अंदर ओवर हीट होता चला जाएगा और एक दिन जाके इसकी इसकी सांसें घुटने लगेंगी और ये दम तोड़ देगा। ऑब्वियसली आप में से कोई भी बंदा ऐसी चीज़ तो नहीं चाहता। दूसरी चीज़, अगर खाने की चीज़ आप इस पर एक्सीडेंटली गिरा देते हैं तो होता क्या है कि छोटे-छोटे आपके जो इंसेक्ट्स होते हैं, छोटे-छोटे लेट्स से चींटियाँ ही होती हैं, अगर आप उसको कैरी केस में नहीं रखते हैं तो वो उनको आमंत्रण देती हैं, आओ भैया दावत है laptop पे बिल्कुल मज़े से। तो आपने देखा होगा कि ये चींटियाँ जो हैं कहीं भी कॉलोनी बना लेती हैं और हो सकता है कि ये आपके laptop के अंदर भी कुछ नेस्ट वगैरह बना लें and that may further damage your laptop. वहाँ पे अगर लिक्विड वगैरह वो किसी भी तरह का सिक्रीशन करती हैं तो वहाँ पे शॉर्ट सर्किट होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो प्लीज़ एंड प्लीज़ गाइज़, कभी भी अपने laptop को खाने की टेबल पे और बेड पे तो स्पेशली लेके ना बैठें। तीसरा पॉइंट गाइस कि आ, कम से कम कोशिश करिए कि आप अपने laptop को जो है डायरेक्ट सनलाइट में यूज़ करें, क्योंकि होता क्या है कि ये एक पोर्टेबल डिवाइस है। बीइंग अ पोर्टेबल डिवाइस इसमें कूलिंग की जो एफिशिएंसी होती है वो डेस्कटॉप जितनी अच्छी नहीं होती है। अब तो होता क्या है कि ये नॉर्मली भी थोड़ा बहुत मतलब डेस्कटॉप से ज़्यादा गर्म चलता है, ठीक है, हीट लेके चलता है। अब अगर आप इसको डायरेक्ट सनलाइट में यूज़ करेंगे तो वहाँ पे उसको डायरेक्ट हीट और ज़्यादा लगती है और laptop और भी ज़्यादा गर्म हो जाता है। दूसरी बात जो मैंने डस्ट की बात कही थी, बाहर के वातावरण में गाइस बहुत ही ज़्यादा डस्ट होती है, तो वहाँ पे ये और ज़्यादा डस्ट एक्यूमुलेट करता है। तो until unless it's very important और इट्स वेरी अर्जेंट, अवॉइड करें अपने laptop को बाहर के किसी एनवायरनमेंट में यूज़ करना। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं चार्जर के बारे में। काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि आपका चार्जर किसी अननोन रीज़न की वजह से ख़राब हो जाता है, तो आप जेन्युइन ना परचेज़ करने की बजाय आप एक कंपैटिबल वाला उठा लाते हैं थोड़ा मनी सेव करने के लिए। होता क्या है दोस्तों कि आपकी जो बड़ी बड़ी मैन्युफैक्चरर कंपनीज़ हैं जिन्होंने आपका laptop बनाया है और उनका चार्जर बनाया है, उन्होंने बहुत ही ज़्यादा रिसर्च, बहुत ही लाखों करोड़ों रुपए इन्वेस्ट करके रिसर्च करके आपके laptop को और उसके पर्टिकुलर एक्सेसरीज़ को बनाया होता है। अब जो जेन्युइन चार्जर है उसको पता है कि कितना पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ वोल्टेज या इलेक्ट्रिसिटी आपके laptop को देना है और उसे फर्दर आगे पता है कि कितना कितना किस में डिस्ट्रीब्यूट करना है ताकि वो प्रॉपरली ऑपरेट हो सके। कंपैटिबल चार्जर में क्या होता है गाइज कि कंपैटिबल चार्जर को नहीं पता कि कितनी अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायर्ड है laptop को, वो बस एक यूनिवर्सल है कि आपको पता चला कि हाँ इससे मेरा laptop चल रहा है तो सारी बातें बढ़िया हैं। होता क्या है कि धीरे धीरे आपके laptop के जो इंटरनल कंपोनेंट्स हैं वो धीरे धीरे ख़राब होना शुरू हो सकते हैं। ये हर केस में ट्रू नहीं होता, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में ऐसा होता है। अगर प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी हर कंपोनेंट को ना मिले तो वो धीरे धीरे ख़राब होना स्टार्ट हो जाते हैं और इवेंचुअली एक दिन ऐसा आएगा कि आपका laptop शायद बूट ना हो। तो मेक श्योर करें कि जब भी आपका चार्जर ख़राब हो जाता है तो आप कोशिश करें कि जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स का यूज़ करें, चार्जर तो I must say. और जब भी आप अपना laptop ऑपरेट कर रहे होते हैं, कोई पेन ड्राइव आपने इंसर्ट कर रखी है, कोई यूएसबी केबल के थ्रू फ़ोन आपने लगा रखा है, कभी भी उसको एक झटके से ना निकाले गाइज, क्योंकि laptop ना उस चीज़ के लिए रेडी नहीं होता है, ठीक है, कि आपने एकदम से उससे वो पर्टिकुलर कंपोनेंट निकाल लिया, उसको पता ही नहीं था, तो हो सकता है कि आपका कंप्यूटर ना कभी-कभी एकदम से हैंग हो जाए। कुछ लोगों ने नोटिस भी किया होगा, किसी किसी केस में नहीं भी होता है। बट मैं बता दूं गाइज, ये हैबिट अच्छी नहीं है। जब भी आपको किसी भी चीज़ को laptop से अनप्लग करना हो, मेक श्योर कि पहले आप उसे इजेक्ट कर लें, Specifically we are talking about the USB cables guys, ठीक है। जो एक्सेसरीज आप फर्दर इंक्लूड करते हैं चार्जर से अलावा, उसको आप पहले इजेक्ट कर लें, अपने टास्क बार में जाके आइकन वहाँ पे होता है, इजेक्ट कर लें, और जब वो इजेक्ट हो जाए तो उसके बाद आप पेन ड्राइव को इजेक्ट करें। यहाँ पे गाइज कभी-कभी हम क्या करते हैं कि लेट्स से आपकी बैटरी, laptop की बैटरी डाउन हो रही है, तो आप आपने चार्जर प्लग इन किया अपने सॉकेट में, उसको ऑन किया और उसके बाद चार्जर का जो पिन है, वह जो, जो पॉइंट है आगे का, वो अपने laptop पे एकदम से कनेक्ट किया। इससे क्या होता है, laptop को एक तगड़ा सा एकदम से शॉक लगता है। तो वैसा बिल्कुल ना करें, क्योंकि हो सकता है कि उसकी पिन जब आपके laptop के जैक से कनेक्ट हो, अगर कहीं पे इनकरेक्टली टच हो गई या कुछ भी हो गया, इलेक्ट्रिसिटी का आइटम है गाइस, तो हो सकता है यार शॉर्ट सर्किट होने के चांसेस कभी भी हो सकते हैं। कभी भी आपने देखा होगा अननोन रीजंस की वजह से काफ़ी सारी चीज़ें laptop में हो जाती हैं। तो मैं मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आ, सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि आप पहले laptop के चार्जर को प्लग इन कर लें, उस जैक में इंसर्ट कर दें, उसके बाद मेन स्विच से पावर ऑन करें। और दोस्तों सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात है कि कभी भी आपको ये लगता है कि आपका laptop बहुत ही ज़्यादा ओवरहीट हो रहा है, तो अपने laptop की सर्विस ज़रूर करा लें, उसका थर्मल पेस्ट ज़रूर रिप्लेस कर लें। क्योंकि होता क्या है, जैसा कि मैंने डस्ट के बारे में बताया, कम आपके एनवायरनमेंट में डस्ट होती है, और जैसे कि मैंने बेड वाला फैक्टर भी जो है आपको बताया, उससे क्या होता है कि आपका जो फ़ैन होता है laptop के हीट सिंक के पास जो फ़ैन होता है, जो आपकी सारी एयर को खींच के बाहर की तरफ फेंकता है, वहाँ पे जो है डस्ट पार्टिकल एक्यूमुलेट हो जाते हैं, वहाँ से जो हीट है वो बाहर नहीं जाती है, आपका laptop जो है सांस बेचारा नहीं ले पाता है, और एक दिन ऐसा आता है कि वो दम तोड़ देता है। और ये वाला पॉइंट दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे हमारे पास कुछ दो तरीके के laptop होते हैं। तो ये वाला जो laptop है, जो Akhilesh Yadav वाला, जो एचपी वाला आप कह सकते हैं, ये नीचे की तरफ आप जो वेंट देख सकते हैं, यहाँ से जो है ठंडी एयर को लेता है और यहाँ इस वेंट के थ्रू ये एयर को बाहर फेंकता है। तो हम में से ज़्यादातर लोगों के पास अभी भी ये laptop होंगे, ठीक है। तो जब भी आप अपने laptop को कहीं पे भी प्लेस करके चला रहे हैं तो कोशिश करें कि वो हल्का सा जो है उठा रहे, ठीक है। इस इसके लिए आप किसी भी कूलिंग पैड का इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़्यादा महंगा मत लीजिएगा इस, 800 से 1200 रुपये का कूलिंग पैड ठीक है, चलेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा बहुत वो एलिवेटेड रहना चाहिए, किसी भी एलिवेटेड पोजीशन में रहना चाहिए, ताकि उसकी जो कूलिंग है प्रॉपर वो इस साइड से हवा आराम से ले सके और यहाँ से आराम से ईजिली बाहर निकाल सके। और दोस्तों आप आपके पास अगर पेट्स होंगे, स्पेशली कैट्स एंड डॉग्स अगर आप रखते हैं, तो उनको कभी भी अपने laptop के आसपास मत घूमने दीजिए, क्योंकि आपको पता है उनके पास फ़र होते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा उड़ते हैं हवा में। और आप जो लोग पेट्स रखते हैं उनको पता होगा कि उनके आसपास भी काफ़ी फ़र हो जाते हैं। तो अगेन वही होता है कि ये आपके laptop पे जो है आके एक्यूमुलेट हो जाएंगे और हो सकता है कोई कोई मतलब अंदर भी चला जाए और उसकी कूलिंग को भी इफ़ेक्ट करे। तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए कि अपने पेट्स को जो है जहाँ पे आप laptop यूज़ कर रहे हैं वहाँ से थोड़ा सा दूर रखें, ताकि उनके फ़र जो है laptop पे ना आने पाएँ और आपका laptop आराम से बढ़िया से एकदम काम करता रहे। और हाँ गाइज़, काफ़ी लोगों को मैंने देखा है कि काफ़ी लोग बहुत ही ज़्यादा प्राउड फील करते हैं कि यार मैंने तो अपना laptop जो है एक महीने या पिछले दो महीनों से जो है शट डाउन ही नहीं किया है। मतलब वो स्लीप पे लगा देते हैं उस laptop को और पता नहीं ऐसे रिएक्ट करते हैं जैसे पता नहीं उन्होंने कौन सी ही ट्रॉफ़ी जो है जीत ली हो। Guys, I would not recommend this to anyone. देखिए गाइज़, आपके laptop की सबसे पहला पॉइंट इसी के अंदर कि आपके laptop की जो बैटरी है, जब आप उसको स्लीप मोड पे डालते हैं तो हल्की हल्की बैटरी उसकी जो है वो ड्रेन होती रहती है, जो कि आपकी बैटरी के लिए बहुत अच्छी बात नहीं है। इससे क्या होगा कि आपकी बैटरी की जो लाइफ है वो बिल्कुल आधी हो जाती है। जहाँ पे आपकी बैटरी तीन से चार साल चलनी चाहिए थी, वहाँ हो सकता है कि आपकी बैटरी डेढ़ या दो साल में ही जो है अपना दम तोड़ दे। तो मेक श्योर करें कि ये तो पहला रीज़न है जिसकी वजह से आपको स्लीप पे नहीं डालना चाहिए। दूसरा रीज़न ये है गाइज कि laptop या डेस्कटॉप जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, खासकर कि विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम, वो एक जब आप उसको यूटिलाइज नहीं कर रहे हो तो वो एक रिफ़्रेश मांगता है, ठीक है। सर्विसेज को भी रिफ़्रेश मिल जाता है जब आप अपने laptop को शट डाउन करके रीस्टार्ट करते हैं। और दूसरी बात, जब भी आपके विंडोज़ के अपडेट्स आते हैं उनको भी कभी इंस्टॉल होना होता है तो आपने देखा होगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम खुद आपको प्रॉम्प्ट देता है कि रीस्टार्ट करो इसे अपडेट्स को इंस्टॉल होने के लिए। तो जब तक आप अपने laptop को रीस्टार्ट करेंगे नहीं, वो अपडेट्स जो है इंस्टॉल होंगे नहीं, अपडेट इंस्टॉल होंगे नहीं, तो आप ज़्यादा वल्नरेबल रहेंगे किसी भी जो भी पैचेस हैं, जो भी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम ने रिलीज़ किए हैं, जो कि आपके भले के लिए ही होते हैं, वो आप तक आपके laptop पे इम्प्लीमेंट नहीं हो पाएंगे। तो मेक श्योर गाइस कि कभी भी आप until unless it's not required sleep mode का यूज़ ना ही करें। और कोशिश करें अगर आप कर भी रहे हैं तो कम से कम यार दो हफ्ते तीन हफ्ते में अपने laptop को एक रीस्टार्ट या एक शटडाउन ज़रूर दे दें। तो यहाँ पे गाइज़ ये वाला पॉइंट जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब भी आप अपने laptop को खोलते हैं ना, क्योंकि laptop बहुत ही ज़्यादा डेलिकेट आइटम होता है, तो मैंने देखा है कि कुछ लोग यहाँ से पकड़ के खोल देते हैं, कुछ लोग जो है यहाँ से पकड़ के खोल देते हैं, ठीक है, कुछ लोग यहाँ से भी खोलते हैं, ठीक है। तो ये कुछ बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम में से बहुत सारे लोग करते हैं अपने डेली बेसिस पे।
सी गाइज, यहाँ पे अगर मैं आपको ये दिखाऊं तो यहाँ पे आपको ये हिंजेस देखने के लिए मिलेंगे। ये हो गया, ये हो गया, ये दोनों आपकी laptop को होल्ड करते हैं इसके ऊपर, ठीक है। तो जब भी आप इसको इम्प्रॉपर तरीके से यहाँ से होल्ड करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इस हिंज पे बहुत ज़्यादा दबाव पड़ रहा है, ठीक है, और उस पर उतना नहीं पड़ रहा है। तो जब तक वेट जो है आपका प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा तो वो एक प्रॉपर तरीका नहीं है laptop के फ्लैप को खोलने का। उससे क्या हो सकता है कि मान लीजिए आपने इस पर्टिकुलर फ्लैप को दो तीन हज़ार, दो हज़ार बार खोला हो, पर हो सकता है कि जब आप इस, इस पैनल को दो फ्लैप को 2001 बार खोलने जा रहे हैं तो आपका ये जो हिंज है ये डैमेज हो जाए या ये वाला डैमेज हो जाए। और ये बहुत ही डेलिकेट आइटम होते हैं गाइज और इतनी आसानी से रिप्लेस भी नहीं होते हैं, ठीक है। तो प्रॉपर तरीका क्या है, या तो आप सबसे बेस्ट तरीका है कि आप अपने दोनों हैंड्स का इस्तेमाल करें और तब इस फ्लैप को ओपन करें, ठीक है। तो अभी मैं साइडवेज बैठा हूँ इसलिए मैं अपना वेट डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर पा रहा हूँ। अदरवाइज़ आप क्या कर सकते हैं, नीचे थोड़ा सा हैंड लगा लें और उसके बाद बीच, बीच की तरफ से आप इसको ओपन करें। तो होता क्या है, जब आप बीच से ओपन करेंगे तो दोनों तरफ वेट जो है प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। और ये पर्टिकुलर पॉइंट बेसिकली गेमर्स के लिए है, जो भी laptop पे गेमिंग करते हैं उनको मैं रिकमेंड करूँगा कि क्योंकि laptop के कीबोर्ड और जो टच पैड होता है वो इतना सॉलिड नहीं होता गाइस, जैसा कि मैंने बोला बहुत ही डेलिकेट आइटम होता है। तो स्पेशली जो गेमर्स हैं वो एक एक्सटर्नल यूएसबी कीबोर्ड, मतलब एक एक्सटर्नल कीबोर्ड और एक एक्सटर्नल माउस का यूज़ करें। उससे क्या होगा कि आपके जो इंटरनल ये जो कंपोनेंट्स हैं कीबोर्ड और ये टच पैड, ये थोड़े सेफ रहेंगे गाइस। और क्योंकि आप गेमर हैं तो आप बहुत ही ज़्यादा इन चीज़ों का यूज़ करने वाले हैं, तो आपको भी जो है ट्रू एक्सपीरियंस ज़्यादा अच्छा लगेगा एक्सटर्नल यूएसबी और कीबोर्ड से।
ये थे वो पॉइंटर्स जिनका अगर आप ख्याल रखेंगे तो आपके laptop की ओवरऑल लाइफ बढ़ जाने वाली है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please hit the like button guys, नहीं अच्छी लगी तो डिसलाइक कर दें। ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि मैं ऐसे ही कूल टेक टिप्स लेके आता रहता हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।